Hello and welcome you all, स्वागत है आप सभी का GS सो EASY में। मैं हूं Kabir sir. पिछले 16 वर्षों से आप जैसे साथियों को मार्गदर्शन देने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। 2013 में सिलेक्शन हुआ और सिलेक्शन के 10 वर्षों के बाद अपने ज्ञान, अपने अनुभव को आपके साथ साझा करने के लिए यूट्यूब पर हूं। यूट्यूब पर मेरी क्लासेस मंडे टू फ्राइडे रात 10 बजे लाइव होती है। पिछले एक महीने से हम लोग मैराथन क्लास कर रहे थे, इसलिए ये टाइम थोड़ा सा हम लोग ने चेंज किया था, लेकिन अब फिर से वापस हम लोग यही मंडे टू फ्राइडे रात में 10 बजे सप्ताह में पांचों दिन मिलेंगे। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UPPCS के एग्जाम नजदीक हैं, आप लोगों की ओर से डिमांड आई थी कि अभी थ्योरी क्लास को सर इस 25 दिन के लिए रोक दिया जाए, तो थ्योरी जो ज्योग्राफी का फाउंडेशन कोर्स चल रहा था, जिसमें हम लोग ने फिजिकल ज्योग्राफी कर लिया है, वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी करना है, उसको अभी 20-25 दिन के लिए रोकते हैं और अब टारगेट सीरीज चलाते हैं UPPCS के लिए, जहां हम लोग मंडे से फ्राइडे डेली रात में 10 बजे इसके Test Series को Practice Set के रूप में करेंगे। आज पहला Practice Set, वेडनेसडे को दूसरा, थर्सडे को तीसरा और फ्राइडे को चौथा। वैसे ये सीरीज मंडे से ही, कल यस्टरडे से ही शुरू होनी थी, लेकिन परिवार में कुछ आकस्मिक कारणों से कल नहीं हो पाई, लेकिन आगे ये इसी तरह सप्ताह में पांचों दिन चलेगी। चलिए, तो सभी तैयार हैं, जल्दी से बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है और हम लोग शुरू करते हैं UPPCS को टारगेट करते हुए Test Series, जहां पर GS के सभी पार्ट्स, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे इंडियन पॉलिटी हो, चाहे इंडियन इकोनॉमी हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे बायोलॉजी हो, जितने भी पार्ट्स हैं, चाहे एनवायरनमेंट हो, सभी के प्रश्नों को हम करेंगे और केवल करेंगे नहीं, परीक्षा में इसमें और क्या बदलाव हो सकता है, एक प्रश्न से कैसे दो प्रश्न, तीन प्रश्न हो सकते हैं, सब देखा जाएगा। तो जल्दी से बताइए कि ऑडियो वीडियो क्लियर है और हम लोग जल्दी से बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। सभी का स्वागत है, नमस्कार, गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, वणक्कम। या अनुज भाई जुड़े हैं, स्वागत है। विनय भाई, शुभम जी, पासवान जी, नमिता, प्रीति, भास्कर जी और अन्य सभी लोगों का स्वागत है। स्वस्थ रहें, सफल रहें। चलिए, तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इतिहास से है और यह सीरीज मैंने बहुत ही बैलेंस्ड बनाई है।
एंशिएंट से जितने प्रश्न आते हैं उसी रेशियो में, मेडिवल से जितने प्रश्न आते हैं उसी रेशियो से मैंने दिए हैं, और मॉडर्न से जितने प्रश्न आते हैं उसी रेशियो में दिए हैं। इसी तरह ज्योग्राफी में फिजिकल ज्योग्राफी से कितने आते हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी से कितने आते हैं, इंडियन ज्योग्राफी, कोई पार्ट छूटा नहीं है। ये जोरदार सीरीज होने वाली है। चलिए, पहला प्रश्न है इतिहास से, प्राचीन इतिहास से। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मुख्यतः किस प्रजाति से संबंधित थे? The people of Indus Valley Civilization were mainly associated with which race? और हम सभी जानते हैं कि कुछ खास प्रमुख प्रजातियां हैं, कॉकेशस है, मंगोलाइड है, नीग्रो है, लेकिन इसके अलावा भी इसकी सब टाइप्स भी पूरे दुनिया में मौजूद हैं। या माही खुश रहें, स्वस्थ रहें, सफल रहें, या प्रियांक भाई स्वस्थ रहें, सफल रहें। और पहले क्वेश्चन में ही थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया है, लेकिन याद रखना है कि यहां कंफ्यूजन माने आगे के लिए कोई कंफ्यूजन नहीं, क्योंकि इसका सही आंसर है बी, मेडिटेरेनियन और प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, मंगोलाइड नहीं। हम अपने एग्जाम में मेडिटेरेनियन और मंगोलाइड में कंफ्यूज हो जाते हैं, जहां शुभम भाई को छोड़कर, प्रियांक भाई को छोड़कर बाकी सभी लोग कंफ्यूज हो गए। तो याद रखना है, मंगोलाइड भी थे, नॉर्डिक भी थे, लेकिन इनकी संख्या बहुत ही कम थी। मेन यही दो ग्रुप थे। तो सही आंसर बी यानी कि एक और दो हो जाता है। माही ने भी सही आंसर दिया। अपने दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यह भी मेरे ख्याल से प्राचीन इतिहास से ही है। यहां गुप्त वंश का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, या विकास भाई ने भी सही आंसर दिया। यहां पर गुप्त वंश के, अच्छा पहले मुझे यह भी बता दीजिएगा, एग्जाम में पूछा है कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन था, यह भी बता दीजिए। और तब तक मैं इस प्रश्न को आप लोगों को बता रहा हूं कि गुप्त वंश में यहां पर पांच शासकों के, पांच अच्छे शासकों के नाम दिया है, इनको क्रम से लगाना है। जो शासक पहले गद्दी पर बैठा उसको पहले हमें कंसीडर करना है, और उसके बाद जो बैठा उसको। या अश्वनी बहन खुश रहें, स्वस्थ रहें, सफल रहें। तो यहां पर रामगुप्त जी हैं और सारा लोचा इन्हीं रामगुप्त का है, क्योंकि ज्यादातर किताबों में 95% किताबों में जब तक आप ऑप्शनल लेवल की किताब नहीं पढ़ेंगे रामगुप्त का जनरली कोई जिक्र नहीं आएगा। प्रियांक भाई ने, नमिता ने, रुचि ने, माही ने बिल्कुल सही बताया। श्रीगुप्त ने 319 एडी में गुप्त वंश की स्थापना की। तो अब जल्दी से इसका आंसर दीजिए। रामगुप्त हैं, समुद्रगुप्त हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय हैं, स्कंदगुप्त हैं, कुमारगुप्त हैं। इनको कालानुक्रम में लगाना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। एक अच्छा प्रश्न है। माही ने बिल्कुल सही और सबसे जल्दी आंसर दिया। इसके बाद हमारे प्रियांक भाई ने दिया C is the right answer. Srigupta ने स्थापना की गुप्त वंश की, और उसके बाद जो सबसे प्रमुख, सबसे प्रमुख राजा हुए वो यहां पर समुद्रगुप्त हुए। इनका दक्षिण के अभियान से भी एग्जाम में 2-3 प्रश्न है, कमांडर भी पूछा है, प्रयाग प्रशस्ति के बारे में भी पूछा है। और समुद्रगुप्त के बाद यहीं पर कंफ्यूजन शुरू होता है, रामगुप्त गद्दी पर बैठे और इनको लेकर वैसे बहुत ज्यादा चर्चा नहीं है। नाट्य दर्पण नाम का एक ड्रामा है, उसी में इनके बारे में बताया गया है और कई कहानियां इनके पत्नी के बारे में। फिर इनकी पत्नी से कहा जाता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने शादी की, कई तरह की कहानियां हैं, लेकिन बहुत ज्यादा प्रमाण नहीं मिलते हैं। और रामगुप्त जो थे ये चंद्रगुप्त के भाई थे और इनके बाद गद्दी पर बैठे चंद्रगुप्त द्वितीय, फिर स्कंदगुप्त, अरे फिर कुमारगुप्त और फिर स्कंदगुप्त। एग्जाम में यह भी कहा है कि हुण को पराजित करने में किस गुप्त वंश के शासक का सबसे बड़ा योगदान रहा है, तो याद रखना है स्कंदगुप्त का। स्कंदगुप्त ने हुणों को पराजित किया। और यही समुद्रगुप्त के पहले चंद्रगुप्त प्रथम थे और चंद्रगुप्त प्रथम 319 एडी में गद्दी पर बैठे और इसी 319 ईस्वी से इनका अपना कैलेंडर भी शुरू हुआ। इसके पहले जो भी थे, चाहे श्रीगुप्त रहे हो, चाहे घटोत्कच रहे हो, वो बहुत प्रोमिनेंट नहीं थे।
उन्होंने महाराज की उपाधि धारण की थी। पहली बार चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की और इसीलिए इनको मेन शासक कहा जाता है, फाउंडर कहा जाता है। वैसे फाउंडर याद रखना कौन है? श्रीगुप्त हैं। आगे बढ़ते हैं, मध्यकालीन इतिहास से बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां भारत के उत्तर पश्चिम सीमा तक आ गया था, लेकिन किसके काल में उस समय दिल्ली की गद्दी पर कौन था यह बताना है, और हो सके तो वो ईयर भी बताना है, क्योंकि आपके एग्जाम में वो ईयर भी पूछा है, वो वर्ष भी पूछा है। तो जल्दी से इसका भी आंसर दे। और ये एक बड़ा अच्छा प्रश्न है, दोनों तरह से पूछा है, ज्यादा डिटेल नहीं पूछेगा कि किसका पीछा करते हुए आया था और उसकी पूरी कहानी कि उसको जून के महीने में लू के बीच में शासक ने इंतजार करने को कहा, इंतजार करते करते वो बेचारा खुद ही चला गया। तो यहां सही आंसर मरिया, म-, मारिया ने दिया, शशांक भाई ने दिया, प्रियांक भाई ने सबसे जल्दी दिया, विनय भाई ने दिया, इल्तुतमिश। लेकिन मैंने कहा कि मुझे ईयर भी चाहिए कि किस ईयर का यह वाकया है, तो अभी तक किसी ने नहीं बताया। 1221 एडी में एग्जाम में पूछा है, चंगेज खां आया। एग्जाम में तैमूर के बारे में भी ईयर पूछा है कि तैमूर किस वर्ष में आया। तो तैमूर अगर याद रखें, यहां सैफ अली खान जी, करीना, माननीय करीना, अ, करीना जी के बेटे से कोई मतलब नहीं है, ये तैमूर दूसरे हैं जो कि 1398 एडी में भारत आए थे, बड़ी लूटपाट की थी। आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न बड़ा ही इजी प्रश्न है, हम सभी जानते हैं अकबर के दरबार में नवरत्न थे, अपने अपने क्षेत्र के बड़े जाने मानी हस्तियां थीं, लेकिन इनमें से कौन सी हस्ती अकबर में दरबार में आने के पूर्व रीवा के दरबार की शोभा बढ़ाते थे? Before joining the court of Akbar, which Navratna of Akbar was in the court of Maharaja of Rewa? कोई बात नहीं के के जी, जीवन है तो मृत्यु भी है और यह परम सत्य है, इसको झुटलाया नहीं जा सकता है, लेकिन कभी अपनी ड्यूटी नहीं भूलनी चाहिए। और मेरी ड्यूटी है, आप लोगों की परीक्षा नजदीक है, समय से ढेर सारे Practice Set करा देना, Test Series कराना, और वो हम करेंगे। तो यहां पर यह थोड़ा सा कंफ्यूजिंग प्रश्न है, लेकिन मारिया ने, के के साहब ने, विनय भाई ने, पासवान भाई ने, केवल इन लोगों ने ही अभी तक सही आंसर दिया। दोनों थे। आपके एग्जाम के लिए वैसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तानसेन है, तानसेन के बारे में डायरेक्टली पूछा है, लेकिन बीरबल भी थे। बीरबल भी अकबर के दरबार में के अकबर के दरबार में आने के पूर्व रीवा के दरबार में थे। क्या कन्हैया भाई, योग गुरु कन्हैया भाई जुड़ गए हैं, सुधीश भाई जुड़े हैं, स्वागत है, स्वस्थ रहे, सफल रहे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और जैसा कि मैंने बताया कि ज्यादातर किताबों में या ज्यादातर एग्जाम में जो प्रश्न पूछा है कि अकबर में, अकबर के दरबार में आने के पूर्व रीवा के दरबार में कौन था, तानसेन ही दिया है। लेकिन यहां मैंने, क्योंकि मुझे पता है आप यहां गलती करोगे, तानसेन तानसेन पढ़ा है तो तानसेन, लेकिन बीरबल भी थे। और जल्दी से कमेंट में बीरबल का असली नाम भी बताइएगा। तो यहां पर आंसर हो गया सी। सचिन भाई जुड़ गए हैं, सचिन भाई भी देखिए तानसेन बता रहे हैं, लेकिन याद रखना है कि दोनों सही है। तानसेन और बीरबल दोनों रीवा के दरबार से आए थे। और ऐसे ही प्रश्नों को हम लोग को टारगेट करना है जो परीक्षा में हमारे सिलेक्शन को थोड़ा सा डिले कर रखे हैं। पांचवां प्रश्न थोड़ा सा इजी प्रश्न है। हम सभी जानते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को पहला महासंग्राम ब्रिटिश के अगेंस्ट, लेकिन उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? यह प्रश्न मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि UPPCS के इंटरव्यू में यह प्रश्न मुझसे पूछा गया था। अब आप समझ लीजिए इस प्रश्न का महत्व। यस, विनय भाई ने बिल्कुल सही बताया और काफी लोगों ने, प्रियांक जी ने भी सही बताया है, के के साहब ने, सुधीश भाई ने, अरविंद भाई ने, रुचि ने, सभी ने, कन्हैया भाई ने, महेश दास उनका ओरिजिनल नाम था। यहां पर शुभम भाई ने, विनय भाई ने, विनय भाई ने, माही ने, सुधीश भाई ने, सभी ने सही आंसर दिया, पामस्टन। इसी प्रश्न को दूसरी तरह भी पूछा है कि जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? या यह भी पूछा है कि जब वर्ल्ड वॉर सेकंड चल रहा था तो ब्रिटिश पीएम कौन था? तो इसका आंसर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय पामस्टन थे, लेकिन 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली महोदय थे।
आगे बढ़ते हैं, इसी तरह और जोरदार प्रश्नों को देखते हैं। अरविंद भाई ने सबसे जल्दी, के के भाई ने, अरविंद भाई ने सबसे जल्दी सही आंसर दिया कि एटली थे, और वर्ल्ड वार सेकंड के समय ज्यादातर समय चर्चिल महोदय थे। आगे बढ़ते हैं, यहां पर एक लंबा चौड़ा प्रश्न दे दिया है, लेकिन घबराने की बात नहीं है। यहां पर इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष जो रहे हैं उनका नाम दिया है, आपको केवल इनको कालानुक्रम के अनुसार लगाना है और आंसर देने के बाद हो सके तो सभी का ईयर भी बताइएगा, क्योंकि आपकी परीक्षा में वर्ष भी पूछा है अलग-अलग प्रश्नों में। तो ये एक अच्छा प्रश्न है, अगर आपको ईयर भी याद है तो समझ लीजिए ये वाकई एक अच्छे लेवल की तैयारी हो रही है। हाँ, क्लीमेंट एटली एकदम सही कहा, बस क्लीमेंट की स्पेलिंग टाइप करने में जल्दी जल्दी ई की जगह आई हो गई है, सी एल ई होगा। तो यहां पर पासवान भाई ने, विनय भाई ने, योग गुरु ने सबसे जल्दी सही आंसर दिया, C is the right answer. इन चारों में सबसे पहले 1924 में बेलगाम में महात्मा गांधी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता की। एग्जाम में यह भी पूछा है कि केवल यही एक ऐसा सेशन था, अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी जी ने की, तो इसलिए इसका लोकेशन भी याद रखना है, बेलगाम। इसके बाद श्रीमती सरोजनी नायडू जी, एकदम सही बताया सुधीश भाई ने, 1925। इसके बाद जवाहरलाल नेहरू जी 1929, और फिर कराची का मशहूर अधिवेशन, वैसे जवाहरलाल नेहरू जी का भी जो लाहौर अधिवेशन था ये काफी फेमस था, पूर्ण स्वराज की मांग यहीं पर की गई थी। और वल्लभ भाई पटेल वाला भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि 1931 कराची में यहीं पर मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट की डिमांड की गई थी और यहां पर पूर्ण स्वराज की बात की गई थी। तो किस तरह एक प्रश्न से चार प्रश्न, पांच प्रश्न बने, ये हम लोगों ने देखा। मारिया ने बिल्कुल सही बताया कि एग्जाम में पूछा है कि पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो हम सभी जानते हैं एनी बेसेंट 1917, लेकिन पहले वो आयरिश थी, आयरलैंड की थी। तो कभी-कभी एग्जाम में यह भी पूछा है कि पहली भारतीय इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्ष कौन थी, तब आंसर हो जाएगा श्रीमती सरोजनी नायडू। इसके अलावा केवल एक बार और 1933 में नलिनी सेन गुप्त, गुप्त जो थी वो केवल तीसरी महिला हुई हैं। इसके अलावा संपूर्ण इंडियन नेशनल कांग्रेस के इतिहास में स्वतंत्रता तक यही तीन महिलाएं कांग्रेस की अध्यक्ष बनी। 1917 में एनी बेसेंट, 1925 में श्रीमती सरोजिनी नायडू जी और 1933 में नलिनी सेनगुप्ता। आगे बढ़ते हैं, सातवां प्रश्न कह रहा है, हम सभी जानते हैं क्रिस्प मिशन आया, किस ईयर में आया? 1942 में आया। यहां पूछ रहा है कि क्रिस्प मिशन से बात करने के लिए कांग्रेस ने आधिकारिक रूप से दो लोगों को भेजा, दो लोगों को नामित किया। तो आपको बताना इनमें से कौन ऐसे हैं, who among the following were official Congress negotiators with the Cripps Mission. ये इनका, अ, रियल नेम है, बाद में ये इंडिया छोड़ के चली भी गई थी, बांग्लादेश चली गई थी शायद, ठीक है। कौन बन-, बनेगा करोड़पति में ये प्रश्न पूछा था। तो यहां पर अगर देखा जाए एक अच्छा प्रश्न है जिसका माही ने सबसे जल्दी सही आंसर दिया है और अभी तक केवल माही ने ही आंसर दिया है, बाकी सभी के आंसर गलत हैं। जवाहरलाल नेहरू जी, क्योंकि इनका विजन थोड़ा अलग था, और प्लस उस समय मौलाना आजाद को क्यों चुना गया, क्योंकि उस समय यही कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। 1940 से लेकर 46 तक मौलाना आजाद ही प्रेसिडेंट थे, इसलिए इनको चुना गया। तो नेहरू जी और मौलाना आजाद, इन्हीं दोनों आदमी को नॉमिनेट किया गया था क्रिस्प मिशन से बात करने के लिए। प्रियांक भाई ने भी, अश्विनी ने भी सही आंसर दिया, केवल तीन लोगों ने सही आंसर दिया। आठवां प्रश्न पूछ रहा है, भूगोल का टाइम आ गया। हम सभी जानते हैं कि भूकंप, भूकंप का मापन रिक्टर स्केल और मिर्साली या मरकली स्केल पर किया जाता है। यहां पर रिक्टर स्केल की बात हो रही है और कह रहा है कि रिक्टर स्केल में लेवल के साथ, जैसे 4 रिक्टर स्केल का भूकंप आया, फिर कहीं 5 रिक्टर स्केल का आया, फिर कहीं 6 आया, तो हर लेवल के साथ कह रहा है कि जो आयाम है, एम्पलीट्यूड है, ये दो गुना बढ़ जाता है। और दूसरा कथन कह रहा है कि हर लेवल के साथ ऊर्जा में 10 गुना बढ़ोतरी होती है। इसका मतलब पांच, चार लेवल पर अगर 100 जूल ऊर्जा निकली है तो 5 लेवल पर 1000 जूल एनर्जी निकलेगी और 6 लेवल पर 10,000 जूल एनर्जी निकलेगी। अब आपको बताना इनमें से कौन सा कथन सही है। क्या बात है, के के भाई ने लाजवाब आंसर दिया, हमारे शशांक भाई ने, शुभम भाई ने, सुनीता बहन ने, अश्विनी बहन ने, पासवान भाई, सचिन भाई, सभी ने बहुत ही जोरदार आंसर दिया है। दोनों ही गलत हैं।
जो हम लोगों ने लिखा है कि ऊर्जा में 10 गुना बढ़ोतरी होती है, ये आयाम में होती है। आयाम, आयाम क्या होता है? कोई भी तरंग जब जाती है तो ये जो इसकी ऊंचाई होती है यही एम्पलीट्यूड या आयाम कहलाता है। तो 4 से 5 या 5 से 6 रिक्टर स्केल पर जब भूकंप आता है तो 10 गुना, हर लेवल के साथ 10 गुना आयाम बढ़ जाता है। वहीं अगर बात करें ऊर्जा की, तो ऊर्जा कुछ किताबों में लिखा है 10 गुना बढ़ जाती है, गलत लिखा है, लिखने वालों का ज्ञान कम है। आयाम 10 गुना बढ़ता है, ऊर्जा 31.6 गुना बढ़ती है प्रत्येक लेवल के साथ। एक जोरदार प्रश्न था, लाजवाब प्रश्न, एकदम यूपीएससी लेवल का था। आगे बढ़ते हैं, नौवां प्रश्न कह रहा है, यहां 3 कथन दिए हैं और आपको बताना इन तीनों कथनों में कौन सा कथन सत्य है। पहला कह रहा है वायु दाब को बैरोमीटर नामक यंत्र से मापा जाता है। दूसरा कथन कह रहा है कि बैरोमीटर में अगर अचानक गिरावट आती है तो यह आने वाले चक्रवात का संकेत है। Sudden drop in barometric level is a sign of upcoming storm. और तीसरा कह रहा है कि साल भर में सबसे कम, किसी भी स्थान पर जो सबसे कम लोवेस्ट एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है ये जाड़े में होता है। अब आपको बताना है इन तीनों में से कौन-कौन सा कथन सही है। माही ने सबसे जल्दी सही आंसर दिया, उसके बाद शुभम भाई, केके, प्रियांक, जैनब बहन, सुनीता बहन, विनय भाई। तीसरा कथन गलत है, पहला और दूसरा सही है। और दूसरा वाला तो कई बार एग्जाम में पूछा है, पहला वाला तो अब इजी हो गया है क्योंकि लोवेस्ट टेम्परेचर जाड़े में नहीं बल्कि गर्मी में होता है। गर्मी में जब हवा गर्म होती है तो गर्म, गर्मी पाके यह हवा फैल जाती है, ये एक्सपैंड कर जाती है। और जब हवा एक्सपैंड करती है तो इसकी डेंसिटी कम हो जाती है, इसका घनत्व कम हो जाता है, ये हल्की हो जाती है और हल्की होने के कारण ये ऊपर चली जाती है। और जब ऊपर चली जाती है तो सतह पर लगने वाला प्रेशर कम हो जाता है। तो गर्मी में, समर में लो प्रेशर कम रहता है, इसीलिए भारत के उत्तर पश्चिम भारत के हिस्से में, राजस्थान, पंजाब में गर्मी के दिनों में लो प्रेशर कम हो जाता है और यह मानसून को खींचता है। दसवां प्रश्न फिर आ गया यूपीएससी लेवल का। एग्जाम का एक प्रश्न है कि तिब्बत का पठार किन दो पर्वतों के बीच में है? तो आंसर है हिमालय और कुनलुन पर्वत। लेकिन यहां पूछ रहा है एक मरुस्थल है टकला मकान, जिसे टाकला मकान या टकला माकन भी कहा जाता है। पूछ रहा है कि यह मरुस्थल किन दो पर्वतों के मध्य स्थित है। बड़ा ही बढ़िया यूपीएससी लेवल का यह प्रश्न है और देखना है यूपीएससी लेवल की प्रिपरेशन किसकी है, क्योंकि हर कोई इसका आंसर नहीं दे पाएगा, तुक्का मार सकता है बस, और तुक्का में भी नहीं होगा। लेकिन यहां पर सभी के आंसर सही आ रहे हैं। के के भाई ने, माही बहन ने, सुनीता बहन ने, सभी ने सही आंसर दिया, कुल्लून और तिएनशान। यहां डायग्राम में देखिए, नीचे हिमालय है, हिमालय के ऊपर ये कुल्लून पर्वत है, हिमालय और कुल्लून के बीच में तिब्बत है, लेकिन ये कुल्लून और ये तिएनशान के बीच में आप देखिए ये मरुस्थल, यही टाकला माकन का मरुस्थल है। मुझे बहुत खुशी है, ढेर सारे भाइयों और बहनों ने इसका सही आंसर दिया है। हर जगह इतना सही आंसर नहीं मिलेगा। आगे बढ़ते हैं। अब पूछ रहा है इनमें से कौन यूरोप को, बड़ा EASY प्रश्न है, एशिया से अलग करता है। Which one of the following separates Europe from the Asia? एक है यूराल पर्वत, मरमरा सागर, काकेशस पर्वत। अब इन तीनों में कौन-कौन अलग कर रहा है एशिया और यूरोप को? और देखिए कंफ्यूजन हो गया, क्योंकि ज्यादातर लोगों ने बताया यूराल पर्वत और काकेशस पर्वत, लेकिन मेरे प्रश्न जो हैं, मैं बोल रहा हूं थोड़ा सा हाई लेवल के होते हैं, फालतू प्रश्न नहीं होते हैं, और इसीलिए अश्वनी बहन का आंसर केवल सही आया है। सभी सही हैं, लेकिन ये मरमरा सागर है कहां? तो ये देखिए, यूराल पर्वत तो हम सभी जानते हैं कि यूराल पर्वत एशिया को यूरोप से अलग करता है।
और यहां पर कॉकेशस पर्वत भी है, यह भी एशिया को यूरोप से अलग कर रहा है। हम काला सागर को भी कह सकते हैं कि काला सागर भी एशिया को इस यूरोप से अलग कर रहा है। नीचे देखिए, ये भूमध्य सागर है, ये काला सागर है, इनके बीच में काला सागर भूमध्य सागर से कनेक्टेड है और इनके बीच में ये एक छोटा सा सागर है जो कि तुर्की के बीच में है, यही मरमरा सागर है, सी ऑफ मरमरा है इस्तानबुल के पास। तो ये भी देख रहे हैं आप, मरमरा सागर ने भी इधर एशिया को इधर यूरोप से अलग किया। तो तीनों सही कथन थे। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले याद रखना है हम लोग की और भी ढेर सारी सीरीज है, उसको देखने के लिए कुछ नहीं करना है। जो हम लोग का यूट्यूब चैनल है GS सो EASY, इसकी प्लेलिस्ट में जाना है। जैसे ही आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो थ्योरी क्लास ज्योग्राफी की मिलेगी, मैराथन सीरीज, इसको खास टारगेट किया गया है UPPCS के लिए। इसमें सवा सौ क्वेश्चन के आसपास हम लोग करते हैं, सौ सवा सौ प्रश्न फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के, ancient history, medieval history, modern history, physical geography, Indian geography, world geography, Indian polity, Uttar Pradesh विशेष, इन सब के मैराथन सीरीज आपको यहां मिलेगी। इसके अलावा बायोलॉजी के chapter wise most important question, Indian geography का क्रैश कोर्स, परीक्षा से संबंधित टाइम मैनेजमेंट, किताबें सब यहां मिलेगा। और फिजिकल ज्योग्राफी के प्रत्येक चैप्टर के 25-25 Most Important Question की भी सीरीज यहीं मिलेगी। एक चीज और बताना चाहूंगा कि ये क्लास मेनली UPPCS के लिए है, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि पीसीएस का जो सिलेबस है जनरल स्टडी का, ये सभी राज्यों में लगभग सेम है, तो इसलिए ये क्लास bpsc के लिए भी बहुत उपयोगी है, mppscs के लिए, राजस्थान पीसीएस, उत्तराखंड पीसीएस, झारखंड पीसीएस, ये सभी पीसीएस के लिए। लेकिन अभी फिलहाल हमका मेन टारगेट UPPCS है। बारहवां प्रश्न कह रहा है कि लद्दाख और लद्दाख पर्वत और जास्कर पर्वत के बीच एक नदी बहती है और आपको बताना है कि ये कौन सी नदी है जो कि लद्दाख और जास्कर के बीच में बहती है। एक अच्छा प्रश्न है, इससे दो प्रश्न हैं, ठीक है। ये जास्कर पर्वत है, ये लद्दाख पर्वत है। यहां पर दो प्रश्न बनते हैं। अगर पहले प्रश्न को देखा जाए तो माही ने एकदम सही आंसर दिया सबसे जल्दी। इसके बाद विनय भाई ने, सचिन भाई ने, सुनीता ने, अश्विनी ने, शशांक भाई ने, प्रमोद भाई ने, सभी ने सही आंसर दिया। सिंधु नदी, यही सिंधु नदी ये निकलती है मानसरोवर झील के पास से और फिर ये चली जाती है पाकिस्तान। एग्जाम में यह भी पूछा है कि यही सिंधु की एक सहायक नदी है, उसका नाम है श्योक। एग्जाम में यह भी पूछा है कि सिंधु और उसकी सहायक श्योक नदी के बीच में कौन सा पर्वत है, तब आंसर हो जाएगा यही लद्दाख पर्वत। एग्जाम में यह भी पूछा है कि इसी जास्कर और पीर पंजाल पर्वत के बीच में कश्मीर की घाटी है, कश्मीर वैली है। ये तीन चार प्रश्न है और कभी-कभी ट्रांस हिमालय को उत्तर से दक्षिण क्रम में लगाने को देता है, तो तीन ट्रांस हिमालय है। ये काराकोरम है सबसे ऊपर, यहीं पर माउंट केटू है, इसके नीचे लद्दाख पर्वत, इसके नीचे जास्कर पर्वत। तेरहवां प्रश्न पूछा है, यहां पर तीन बॉक्साइट के प्रमुख खनन क्षेत्र हैं, एक नहीं है। तो आपको पहचान करना है कि इनमें से कहां पर बॉक्साइट नहीं होता है और जहां नहीं हो रहा है तो वहां पर क्या होता है, क्योंकि वहां पर भी कुछ इंपॉर्टेंट होता है। और हो सके तो इन सभी की लोकेशन भी बताइए, क्योंकि आपके एग्जाम में कभी-कभी सुमेलित करने को जब देता है तो इनको सुमेलित करने के लिए देता है, इनको राज्य से मैच करने को देता है। के के भाई ने, शुभम भाई ने, विनय भाई ने, शशांक भाई, पासवान भाई, सभी ने सही आंसर दिया। तुम्मालापल्ली। लोहरदगा कहां है? झारखंड में है। कोरापुट, कालाहांडी दोनों याद रख लीजिए, पूरे देश का 50% से अधिक यानी आधे से अधिक बॉक्साइट उड़ीसा में होता है और उड़ीसा में भी मेनला, मेनली जो दक्षिणी एरिया है कोरापुट और कालाहांडी वहां होता है। कोरबा छत्तीसगढ़ में है, यहां पर भी होता है। लेकिन तुम्मालापल्ली जो कि आंध्र प्रदेश में है, ये किसके लिए फेमस है? मैंने आपसे पूछा, नहीं बताया किसी ने, तो ये यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। वैसे यूरेनियम के लिए आपके एग्जाम में जो प्रश्न पूछता है वो जनरली जादूगुडा से होता है, जो कि झारखंड में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौदहवां प्रश्न है, फिजिक्स का आ गया, हिस्ट्री ज्योग्राफी हो गया, फिजिक्स को देखते हैं। न्यूटन के प्रथम नियम को किस और नाम से जाना जाता है? Newton first law of motion is also known as, एक अच्छा प्रश्न है, इसका जल्दी से आंसर दीजिए।
और सबसे जल्दी के के भाई ने, शुभम भाई ने, माही ने, शशांक भाई ने आंसर दिया। इसी को जड़त्व का नियम या लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। A body will be in its state of rest or motion until and unless an external force is not applied. कोई भी वस्तु अपनी विराम या गति की अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल आरोपित ना किया जाए। कोई वस्तु अगर जड़, जड़त्व है, गतिहीन है, स्थिर है, तो वो वैसी ही रहेगी। यही न्यूटन का पहला नियम है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें से न्यूटन का दूसरा नियम कौन है, ये ग्रेविटी है तो इस पूरा नाम है लॉ ऑफ ग्रेविटी और ये लॉ ऑफ वर्टिकल मोशन। अब बताइए, अगर ज्यादा टफ क्वेश्चन यही है, लेकिन एग्जाम में चूँकि ये ज्यादा पूछा है लॉ ऑफ इनर्शिया तो मैंने बता दिया इसको, लेकिन जहाँ आप फंसेंगे वो ये है कि इसमें से न्यूटन का दूसरा नियम कौन है, सेकंड लॉ कौन है, सेकंड लॉ ऑफ न्यूटन कौन है। और ये एक हाई लेवल प्रश्न है। जब मैं फिजिक्स थ्योरी पढ़ाऊँगा तो इसको ज्यादा डिटेल में देखूँ, बताऊँगा। ये आपके लिए होमवर्क है क्योंकि सभी ने इसका गलत आंसर दिया है, किसी ने भी सही आंसर नहीं दिया है। कल के क्लास में इसका नहीं, फार्मूला मत बताइए, मैं फार्मूला नहीं पूछ रहा हूँ। फार्मूला तो F इक्वल टू एम ए सही है, ये फार्मूला निकला कहाँ से, जो फिजिक्स ग्रेजुएट बहुत अच्छे से इंटरमीडिएट में पढ़ा है या ग्रेजुएशन लेवल पे, वो इसका आंसर दे पाएगा। इसी में से एक का उपयोग करके ये फार्मूला निकाला गया है। मुझे इसका आंसर कल देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो वो इसमें से क्या है, बॉल के नियम से है तो ठीक है, लेकिन इसमें से बॉल का नियम कहाँ उपयोग किया गया मैं वो पूछ रहा हूँ। धन्यवाद शुभम भाई। तो कल सभी लोग इसका आंसर लेके आएँगे। शशांक भाई का भी धन्यवाद। बाकी आंसर सब लोग कल बताइएगा, एक बार सभी लोग देखिए। धन्यवाद माही। आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवां प्रश्न है, निकट दृष्टि दोष में कहां की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है? निकट के दृष्टि में दोष हो गया है, इन शॉर्ट साइटेडनेस, इसे नियर साइटेडनेस भी कहा जाता है, मायोपिया भी कहा जाता है। कहां की वस्तु नहीं दिखाई देती है?
ये बड़ा कंफ्यूजिंग प्रश्न है जिसका शुभम भाई ने, धन्यवाद के के भाई, विनय भाई ने, शशांक भाई ने, अश्विनी ने सही आंसर दिया है, क्योंकि सही आंसर है, नाम है निकट दृष्टि दोष। सुनने में ऐसा लगता है कि निकट की वस्तु नहीं दिखेगी, लेकिन उल्टा होता है, दूर की वस्तु दिखने में दिक्कत होती है। तो क्यों इसे निकट दृष्टि दोष कहते हैं? ये ऐसा इसलिए होता है कि जो लाइट आती है, लाइट जो कि रेटिना पर आना चाहिए, ये रेटिना के पहले ही कन्वर्ज हो जाती है। और आप जानते हैं कि जब क्रिकेट में बॉल पहले ही टिप्पा खा जाती है तो उसे शॉर्ट पिच बॉल कहते हैं। इसी तरह यहां लाइट पहले ही कन्वर्ज हो गई तो ये शॉर्ट बॉल हो गई, यही शॉर्ट साइटेडनेस हो गया। और इसको दूर करने के लिए एग्जाम में पूछा कौन सा लेंस लगाना है, तो हमें कॉन्केव लेंस लगाना है, जो कि लाइट को थोड़ा सा क्या करेगा, फैला देगा, डाइवर्ज कर देगा, जिससे ये फिर रेटिना पर पहुंच जाएगी। इसी का एक और नाम क्या है, मायोपिया। इसी का उल्टा जो है वो फार साइटेडनेस है या लॉन्ग साइटेडनेस है, जिससे हाइपरमेट्रोपिया भी कहा जाता है। और उसको दूर, उस दोष को दूर करने के लिए हम कॉन्वेक्स लेंस का उपयोग करते हैं। एग्जाम में यह भी पूछा कि हमारी आंखों में कौन सा लेंस है, कॉन्केव की कॉन्वेक्स, तो याद रखना है कि उसमें कॉन्वेक्स लेंस है हमारी आंखों में, कैमरा में। ये सब एग्जाम का इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सोलहवां प्रश्न है, मीथेन गैस कहां से निकलती है? हम सभी जानते हैं गाय जुगाली करती है तो मीथेन गैस निकलती है। इसके अलावा कोयले के खदान से भी मीथेन निकलती है। एग्जाम में पूछा है कि कोयले के खदान में जो ब्लास्ट होता है, विस्फोट हो जाता है कभी-कभी, तो किस गैस के रिसाव के कारण? तो आंसर यही है, मीथेन गैस के रिसाव के कारण। लेकिन यहां दो ऑप्शन है, धान के खेत और दीमक। के के भाई ने, शुभम भाई ने, प्रियांक भाई ने, विनय भाई, अश्विनी बहन, शशांक भाई, माही, सभी ने सही आंसर दिया, दोनों सही हैं। एग्जाम में वैसे ज्यादातर धान के खेत पूछा है, लेकिन याद रखना है कि जिस तरह गाय जुगाली करती है तो मीथेन निकलता है, दीमक से भी, दीमक का जो घर होता है वहां से भी मीथेन निकलती है। बायोलॉजी का एक प्रश्न है कि कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? दो तीन बातें बताई गई थी कोशिका सिद्धांत में, ऑल सेल Arise from pre existing cell. लेकिन ये बातें, ये जो पूरा कोशिका सिद्धांत है, ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया, यहां पर यह पूछ रहा है। तो ज्यादातर हमें, जैसा कि माही ने आंसर दिया रॉबर्ट हुक और ल्यूवेनहॉक, लेकिन ये गलत है। विनय भाई ने, के के भाई ने सबसे जल्दी सही आंसर दिया शलाइडेन और श्वान। रॉबर्ट हुक एग्जाम में पूछा है, इन्होंने कंपाउंड माइक्रोस्कोप का आविष्कार किया, ल्यूवेनहॉक ने सिंपल माइक्रोस्कोप का आविष्कार किया, रॉबर्ट हुक ने ही सेल यानी माइक्रोस्कोप से कोशिका की खोज की। आगे बढ़ते हैं, अठारहवां प्रश्न पूछ रहा है कि यहां पर कई कोशिकाएं हैं और ये तीनों ही ब्लड में पाई जाती है, लेकिन इन कोशिकाओं में से किसमें केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी या प्लेटलेट्स। यह भी बड़ा अच्छा हाई लेवल प्रश्न है जिसमें हम में से ज्यादातर लोग गलतियां करेंगे। जो बहुत डिटेल पढ़ा होगा वही इसका आंसर देगा। हम सभी जानते हैं आरबीसी जो है, आरबीसी में नहीं है, इसका अपवाद कौन है? ऊंट की तरह एक जानवर होता है लामा, साउथ अमेरिका में पाया जाता है, केवल उसी के आरबीसी में, मैमल्स में केंद्रक पाया जाता है। लेकिन आरबीसी के अलावा याद रखना है प्लेटलेट्स में भी है, प्लेटलेट्स में भी न्यूक्लियर, न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। तो आरबीसी में नहीं है लामा को छोड़कर, लामा में है, और प्लेटलेट्स में भी नहीं है, तो आंसर हो गया सी। मेरे ख्याल से किसी ने भी इसका सही आंसर नहीं दिया है क्योंकि यह वाकई एक टफ क्वेश्चन था। डब्ल्यूबीसी में कोशिकाएं होती हैं, अमीबा की तरह कोशिकाएं होती है। बच्चे जब जन्म लेते हैं तो बीसीजी के बाद डीपीटी का टीका लगता है। एग्जाम में पूछा है कि बीसीजी का टीका जो होता है, जो कि जन्म के तुरंत बाद लगना चाहिए, ये किस रोग से बचाव के लिए है? तो ट्यूबरक्लोसिस के लिए होता है। और अब जब ट्यूबरक्लोसिस समाप्त हो गई है तो काफी देश में इसको बंद कर दिया गया है। या नसरीन बहन खुश रहें, स्वस्थ रहें, सफल रहे। अब daily Monday to Friday class चलेगी नसरीन बहन, टाइम वही है रेगुलर क्लास का, रात में दस बजे। लेकिन डीपीटी वैक्सीन भी लगती है और यहां पूछ रहा है कि यह डीपीटी वैक्सीन किन तीन बीमारियों के लिए लगती है। मैंने बताया कि जो बीसीजी का टीका है एग्जाम में पूछता है कब लगता है, तो जन्म के तुरंत बाद। ये ट्यूबरक्लोसिस के लिए होता है, टीबी के लिए होता है। लेकिन यहां बीसीजी अरे डीपीटी पूछा है तो केके भाई ने, अश्विनी बहन ने, प्रियांक भाई ने, विनय भाई, शशांक भाई ने सबसे जल्दी सही आंसर दिया है डिप्थीरिया।
वूपिंग कफ, वूपिंग कफ माने काली खांसी और टिटनेस, इन तीनों से बचाने के लिए डीपीटी का टीका लगता है। लेकिन याद रखना है कि D for diphtheria, T for tetanus, P जो है ये वूपिंग कफ नहीं है, मतलब मैच नहीं कर रहा है। तो वूपिंग कफ का असली नाम क्या है वो भी मुझे बताइए। तो उसका असली नाम है पर्टुसिस। तो वही पर्टुसिस से ये पी है जिसका आम भाषा में नाम है वूपिंग कफ या काली खांसी। आगे बढ़ते हैं, बीसवां प्रश्न पॉलिटी से इंपॉर्टेंट प्रश्न आ गया है। आर्टिकल 21 ए में हम सभी जानते हैं छियालीसवें संविधान संशोधन के बाद शिक्षा, बच्चों के लिए शिक्षा अनिवार्य कर दिया गया है, मौलिक अधिकार बना दिया गया है। एकदम सही बताया चंद्रा ने, वेलकम चंद्रा बहन। लेकिन ये कितने एज के बच्चों के लिए एजुकेशन को फ्री किया गया है, बड़ा कंफ्यूजन है। विनय भाई ने, शुभम भाई ने एकदम सही आंसर दिया। उसके बाद प्रियांक भाई, भाई सभी ने 6 से 14 वर्ष। कौन सा संविधान संशोधन है याद रखना है, एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट। जल्दी से ईयर भी बता दें, कोमल बहन भी जुड़ गई हैं, तो कोमल बहन अब डेली हम लोग Test Series करेंगे UPPCS के लिए टाइम, और ये मंडे टू, याद रखना है ये मंडे टू फ्राइडे होगी। टाइम इसका वही पूर्व वाला फिक्स्ड है, रात में 10 बजे। तो अब सभी लोग जिसको UPPCS नहीं भी देना है, बिहार पीसीएस देना है, मैंने बताया कि क्वेश्चन लग, क्वेश्चन का लेवल सेम है, चाहे राजस्थान पीसीएस हो, चाहे उत्तराखंड पीसीएस हो, चाहे आरओ एआरओ हो, सबका लेवल सेम है, चाहे एमपी पीसीएस हो। यस, 2000 ईयर अगर पूछेगा तो किस ईयर में, 2002 में। आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने के पहले सबसे जरूरी संदेश, सारे देश का संदेश, हम सबका संदेश, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बिटिया को बचाना है, कन्या भ्रूण हत्या, फीमेल इन्फेंटिसाइड को रोकना है, बंद करना है, और बेटी को भी बेटे के साथ खूब पढ़ाना है, बहुत पढ़ाना है। जल्दी से आगे बढ़ते हैं। इंडियन पॉलिटी का एक बड़ा अच्छा प्रश्न है कि हमारे संसद में ये तारांकित प्रश्न क्या होता है, ये स्टार्ड क्वेश्चंस क्या होते हैं। दो तरह के प्रश्न होते हैं, तारांकित और अतारांकित यानी अनस्टार्ड। यहां पर पूछ रहा है कि तारांकित प्रश्न इनमें से क्या होते हैं। एक अच्छा प्रश्न है, लाजवाब प्रश्न है। तो यहां पर इन चार में से दो ऑप्शन ही सही हैं। एक है कि मौखिक दिया जाएगा कि लिखित, और दूसरा है कि पूरक प्रश्न पूछे जा सकते हैं या नहीं पूछे जा सकते हैं। और यहां पर कंफ्यूजन स्टार्ट हो गया है। तीन आंसर आए हैं, तीनों गलत आए हैं। शुभम भाई ने एकदम सही आंसर दिया है।
शशांक भाई ने सही आंसर दिया, प्रियांक भाई ने सही आंसर दिया। ये प्रश्न मौखिक पूछे जाते हैं और जब मौखिक पूछे जाते हैं तो जब इसका उत्तर आता है तो इसी में पूरक प्रश्न भी पूछे जाते हैं। जो जवाब उन्होंने तुरंत दिया मंत्री महोदय ने, उस पर काउंटर क्वेश्चन भी हो जाता है। लेकिन जो अतारांकित या अनस्टार्ड क्वेश्चन है वो लिखित रूप में दिए जाते हैं। तो जब लिखित रूप में दिए जाते हैं तो पूरक प्रश्न नहीं पूछे जा सकते हैं। किससे पूछेंगे? वो तो बस लेटर आ गया। बाईसवां प्रश्न पूछ रहा है, जो लोक लेखा समिति है, जो पब्लिक अकाउंट कमिटी है, जिसे शॉर्ट में पीएसी भी कहा जाता है, पहला कथन कह रहा है कि लोकसभा के अध्यक्ष इसकी, इन, इसके अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं, और दूसरा कह रहा है कि लोक लेखा समिति का अध्यक्ष सदैव विपक्षी पार्टी का होता है, और तीसरा कह रहा है कि इसमें पंद्रह मेंबर लोकसभा से होते हैं और सात मेंबर राज्यसभा से होते हैं। इन तीन कथनों में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। केके भाई ने, प्रियांक भाई ने, नमिता बहन, नसरीन बहन, शशांक भाई, सभी ने सही आंसर दिया। तीनों कथन बिल्कुल सही है। और इसमें जो एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो ये है। याद रखना है कि तीन वित्तीय समितियाँ हैं, उसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट है ये यही है, पब्लिक अकाउंट कमेटी, कैग की रिपोर्ट को यही देखती है। इसके अलावा जो दो और वित्तीय समितियाँ हैं वो है एस्टिमेट कमेटी, प्राकलन समिति, और तीसरी है पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी, लोक लेखा समिति। ये तीन कमेटियाँ क्या है? वित्तीय समितियाँ हैं। अब आपको बताना है कि जो प्राकलन समिति है, जो एस्टिमेट कमेटी है, उसमें राज्यसभा से कितने मेंबर होते हैं और लोकसभा से कितने होते हैं। यह भी एक जोरदार प्रश्न है, जल्दी से बताइए। प्राकलन समिति यानी कि एस्टिमेट कमेटी में कितने मेंबर लोकसभा से होते हैं और कितने राज्यसभा से। तब तक मैं आगे बढ़ता हूँ, जल्दी से आंसर दीजिए। इंडियन इकोनॉमी का प्रश्न आ गया कि नीति आयोग में जो नीति शब्द है एनआईटीआई, इसका फुल फॉर्म क्या है?
जल्दी से आंसर दें और ये जोरदार प्रश्न है। डेली हम लोग 25 प्रश्न लेंगे, लाएँगे तो 25, लेकिन आप जानते हैं हम लोग उसको बढ़ा के 50 प्रश्न कर देंगे। एकदम सही आंसर दिया है, बहुत बढ़िया आंसर दिया है नसरीन बहन ने, रुचि ने। 30 मेंबर होते हैं लेकिन सभी लोकसभा से होते हैं और ये एकमात्र ऐसी वित्तीय समिति है जिसमें राज्यसभा का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होता है। तो याद रखना है कि एस्टिमेट कमेटी में 30 मेंबर लोकसभा के होते हैं और राज्यसभा से कोई भी मेंबर नहीं होता है। लाजवाब। चलिए अब आया कि इसका फुल फॉर्म क्या है। प्रियांक भाई ने, शशांक भाई ने, के के भाई ने, शुभम भाई ने, माही ने, इन सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। नीति आयोग में नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. एक प्रश्न जीडीपी का है इंडियन इकोनॉमी से कि ये हिंदू ग्रोथ रेट किससे संबंधित है, और हो सके तो उस अर्थशास्त्री का भी नाम बताइए, और हो सके तो वो ईयर भी बताइए जिस वर्ष में इन्होंने हिंदू वृद्धि दर के कॉन्सेप्ट को प्रस्तुत किया था। और मुझे यह भी बताइएगा कि आप लोगों को इंडियन इकोनॉमी की मैराथन चाहिए कि नहीं, क्योंकि बताइएगा तो सप्ताह भर बाद, 10 दिन बाद अगर आप लोगों की डिमांड होगी तो उसमें भी सौ सवा सौ इंपॉर्टेंट प्रश्न दे दूँगा थ्योरी से, क्योंकि करंट हर साल चेंज होता है तो करंट का नहीं, वो करंट अफेयर्स में करिएगा। एकदम सही आंसर है, वाह वाह वाह, लाजवाब आंसर है। रिजवाना बहन जुड़ी है, रिजवाना बहन अब कल से daily Monday to Friday class 10 बजे Test Series होगी। तो ये बहुत ही इंडियन इकोनॉमी का बड़ा जोरदार प्रश्न था। सुनील भाई ने, प्रमोद भाई ने, प्रियांक भाई ने, माही ने, शशांक भाई, सभी ने सही आंसर दिया। जी जीडीपी से संबंधित है, लेकिन अभी तक मुझे बताया किसी ने नहीं किस, किस अर्थशास्त्री का यह कॉन्सेप्ट था। केवल सचिन भाई, विनय भाई और नसरीन बहन कह रही हैं कि नहीं इंडियन इकोनॉमी पर भी होना चाहिए। तो याद रख लीजिए कि 1978 में प्रोफेसर राज कृष्णा जी का ये कॉन्सेप्ट था और बेसिकली ये GDP, slow growth of GDP की जब व्याख्या कर रहे थे तब उसमें ये कॉन्सेप्ट दिया था कि कैसे कल्चर जो है ये हमारे जीडीपी को कम करने में अहम भूमिका निभा रहा है। 25 प्रश्न रोज होंगे। अंतिम प्रश्न इन्वायरमेंट से है। पारिस्थितिकी या इकोसिस्टम के दो प्रमुख घटक हैं, आपको पहचान करनी है। इनमें से कौन से दो घटक हैं, प्लांट्स और एनिमल्स है, कि लैंड और ओशन है, बायोटिक एबायोटिक है, या लैंड और एटमॉस्फेयर है। ये क्लास मंडे टू फ्राइडे 10 बजे चलेगी और इसी तरह चलेगी। 25 प्रश्न लेके आऊँगा जिसे हम लोग क्लास में ही 50-60 कर देंगे। सबसे जल्दी प्रियांक भाई ने, केके भाई ने, शशांक भाई, माही बहन, शुभम भाई, चंद्रा, शुभम, रिजवाना बहन, कोमल, सभी ने सही आंसर दिया। जैविक और अजैविक, एग्जाम में अजैविक की जगह भौतिक भी दे सकता है, फिजिकल भी दे सकता है। तो जैविक माने लिविंग और अजैविक माने नॉन लिविंग, यही दो कंपोनेंट है। लिविंग में भी दो हो जाएँगे, पादप यानी प्लांट्स और एनिमल्स, और अजैविक में स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल, ये तीनों अजैविक के घटक हैं। तो अभी के लिए इतना ही। अगर क्लास जोरदार लगी है तो इसे लाइक करना है, लेकिन इससे भी ज्यादा जरूरी है इस क्लास को शेयर करना है। और अगर आप नए हैं चैनल पे तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना है। केवल हिट नहीं करना है, नोटिफिकेशन में ऑल पर टिक करना है, ताकि आज काफी लोगों की क्लास मिस हो गई तो क्लास मिस ना हो। ये क्लास जो कि ज्योग्राफी फाउंडेशन कोर्स की जगह चल रही है, Test Series वाली क्लास प्रैक्टिस, ये मंडे टू फ्राइडे क्लास चलेगी। इसका टाइम वही अपना पुराना वाला है, रात में 10 बजे। कल होनी थी लेकिन कल परिवार में कुछ आकस्मिक दुर्घटना हो गई जिस कारण से क्लास नहीं हुई। आज से ये शुरू हुई। आज UPPCS को टारगेट करते हुए ये पहला Practice Set है। कल हम लोग दूसरा Practice Set करेंगे। इसी तरह फ्राइडे तक ये क्लास चलेगी। तो अभी के लिए इतना ही। विनती करता हूं ऊपर वाले से कि आप सभी को जल्दी से आपके लक्ष्य में और आपकी परीक्षा में सफल करें। और ये बिल्कुल मुमकिन है क्योंकि कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है। इंपॉसिबल खुद कहता है I am possible, you are possible, we all are possible. Good night, शुभ रात्रि, शब्बा खैर। मिलते हैं कल फिर इसी टाइम रात में 10 बजे इसी तरह और जोरदार प्रश्नों के साथ जो हमें UPPCS का अच्छे से रिवीजन करा देंगे। अपना ख्याल रखिएगा। God bless.